Hello everyone, welcome to the PCMB digital Gurukul channel. इस वीडियो में हम टेंथ क्लास दसवीं की worksheet english की हमारी एटी फोर्थ करेंगे, जिसकी डेट है 16 फरवरी। इसमें हम रिपोर्टेड स्पीच के बारे में पढ़ने वाले हैं, उसके एग्जाम्पल को हम देखने वाले हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि सारी की सारी वर्कशीट का नोटिफिकेशन आपको मिले और आपकी वर्कशीट मिस ना हो। तो फर्स्ट में हमारा क्या करना है, choose the correct option to fill the blanks. ठीक है, तो नरेशन चेंज करनी है। Renu, Renu said I like to read. तो सेड, सेड मतलब पास्ट टेंस की बात आ रही है, तो ये वाला हमारा यहाँ पे क्या है, टेंस यहाँ पे चेंज होगा, वर्ब चेंज होगी। तो लाइक हमारी प्रेजेंट में हमारी वर्ब दी गई है, तो ये हमारी सिंपल पास्ट, सिंपल प्रेजेंट है तो सिंपल पास्ट में चेंज हो जाएगी। लाइक का बन जाएगा लाइक्ड, तो ये हो जाएगा Renu, Renu said that she liked to read, तो बी आंसर हो जाएगा। Second question, Raju said to Sundar, Raju ने कहा sun rises from the east. देखो अगर यहाँ पे पास्ट है, लेकिन जो ये बात जो बोली गई ना वो एक फैक्ट है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। यूनिवर्सल ट्रूथ हमारा सिंपल प्रेजेंट में ही रहता है, तो सन राइजेज का सन राइजेज ही रह जाएगा, चेंज नहीं होगा, तो इसका आंसर आ जाएगा बी। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, Satish asked Sameer do you like to eat chocolate. तो Satish asked Sameer do you like, simple हमारा प्रेजेंट है लेकिन क्वेश्चन वाला है, तो if question को हमें सिंपल सेंटेंस में बदलना है बिना क्वेश्चन वाले के, तो डू की जगह हमारा इफ आ जाएगा। तो do you ये तो गलत हो गया, इफ वाला आएगा। और हमारा क्या है, ये पास्ट में है तो पास्ट में ही आएगा, लाइक का हो जाएगा लाइक, if he like, तो आंसर हो जाएगा सी। सेकंड में हमारे यहाँ पे बात कर रहे हैं तो have you all read this book, तो ये जो हमारे यहाँ पे है ज्योति सबसे पूछती है क्या सबने तुमने बुक पढ़ी है, तो उसमें से हमारा जो कुछ आंसर देते हैं, सुशील आंसर देता है वाओ it seems interesting. तो सुशील कहता है ये तो इंटरेस्टिंग पढ़ रही है, दिखाई दे रही है। उसमें से फिर सुशील के बाद जो है सैम कहता है it I finish reading it yesterday, मैंने कल इसको जो है फिनिश किया। ओके, सैम यहाँ पे सैम कहता है I will start reading it tomorrow, मैं कल से इससे पढ़ूंगा। और रवि कहता है क्या कि I finish reading it yesterday, मैंने कल इससे पढ़ना बंद किया। तो अगर हम देखें Jyoti inquired her friend if, क्या तुमने बुक पढ़ी है, उसने क्या सेंटेंस बोला ज्योति ने यहाँ पे अगर हम देखें have you all read this book, ठीक है, तो क्वेश्चन मार्क have को हटाएंगे तो आ जाएगा इफ, क्योंकि यहाँ पे है इंक्वायर्ड पास्ट की बात है तो रीड का तो पास्ट रीड ही होता है, और हैव का हो जाएगा हैड, you all का हो जाएगा दे, तो आंसर होगा Jyoti inquired her friends if they all had, तो ऑल है ऑल है, if they all had read the book, answer हो जाएगा सी। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड है Sushil exclaimed with pleasure that wow it seems amazing, तो, तो it seems amazing इसका क्या होगा that, it का हो जाता है that, that seemed interesting, तो हमारा आंसर क्या होगा यहाँ पे, आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा Then Sam said, Sam ने कहा क्या he would start reading that the next day, I will start reading from it tomorrow. Tomorrow का तो होता है द नेक्स्ट डे, तो ये टुमारो आ गया यहाँ पर, ये तो हो नहीं सकता, द नेक्स्ट डे ही आना था, ठीक है। He would start reading it का हो जाता है दैट, तो ए आएगा, he would start reading that the next day. Fourth देखते हैं, I finish reading it yesterday, Ravi replied, past है तो पास्ट में ही आएगा। I finish reading it yesterday, yesterday का हो जाएगा द प्रीवियस डे, जब येस्टरडे ये तो नहीं होगा, इन दोनों में से ही हमारा कोई आएगा। He had finish reading it का हो जाता है दैट द प्रीवियस डे, तो फोर्थ का आ जाएगा सी। तो ये थी हमारी worksheet number 84 10th क्लास की इंग्लिश की 16 फरवरी की। आई होप आपको अच्छी लगे। अगर आप तो वीडियो को लाइक करो, फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching the video.